हे हेल्धियस पीपल इस वीडियो में ऐसी चीज़ के बारे में बात करने वाली हूँ जो किसी सुपरफूट से कम नहीं ये है सब्जा सीड्स जिसे बेसल सीड्स और तुक्मारिया सीड्स के नाम से भी जाना जाता है तो इस वीडियो में आप जानोगे सब्जा सीड्स खाने के फायदे और नुकसान और किन लोगों को इसे नहीं खाना चाहिए और सब्जा सीड्स को डाइट में एट करने का सही तरीका क्या है तो पहले बात करते हैं सब्जा सीड्स के हेल्थ पेनिफिट्स की पेसिल सीड्स यानि सब्जा के बीज काले रंग के बीज होते हैं ये एंटियाउक्सीडल से फरपूर होते हैं सब्जा सीड्स प्रोटीन, कैल्शियम, आईरन, पोटेशियम, विटामिन A, विटामिन C और फाइबर का एक अच्छा सोर्स है इनमें omega 3 fatty acid भी होता है सब्जा सीड्स की तासी ठंडी होती है इसलिए ये body coolant का काम करते हैं गरिमियों में आप इसे अपनी diet में जरूर add करें बिकाज ये body से गर्मी कम करते हैं ये weight loss करने में help करता है इसको अपनी diet में add करने से पेट भरा रहता है और भूख कम लगती है actually में इसमें fiber अच्छी quantity में होता है वो fat burn करने में help करता है अगर आपको gas और acidity की problem है ये पेट में जलन रहती है तो सब्जा सीड्स एक best option है because इससे gas और acidity की problem में आरा मिलता है और पेट में ठंड़क पहुंचती है सब्जा सीड्स लेने से sugar भी control में रहता है इसमें protein और iron होता है तो ये skin और बालों को भी healthy रखते हैं सब्जा सीड्स लेने से migraine और सरदद की problem में भी अरा मिलता है ये community को भी strong मनाते है सब्जा सीड्स लेने से body से toxins भार निकलने में भी help मिलती है तो ये तो थे सब्जा सीड्स के फायदे अब बात करते हैं इससे होने वले नुकसान की सब्जा सीड्स में fiber ज्यादा quantity में होता है तो इसे खाने से paid full ने जैसी problem हो सकती है तो अगर आपको पहले से ही bloating की problem है तो इसे खाने से बज़े इसे ज़्यादा quantity में लेने से digestion related problem भी हो सकती है जैसे की diarrhea, acidity और vomiting अब बात करते हैं किन लोगों को सब्जा सीड्स नहीं खाने चाहिए छोटे बच्चों को सब्जा सीड्स नहीं खाने चाहिए पिकाज ये उनके गले में फस सकते है प्रेगनेंट लेडिस को भी सब्जा सीड्स नहीं खाने चाहिए इसको खाने से estrogen hormone का level कम हो सकता है जो की प्रेगनेंट लेडिस के लिए ठीक नहीं है अगर आप सब्जा सीड्स को किसी सब्जी या food के साथ mix कर रहे हैं तो इसे ज़्यादा spicy ना बनाए पिकॉज ये उसकी nutritional value को खतम कर देगा अब बात करते हैं सब्जा सीड्स को अपनी diet में add करने का सही तरीका क्या है सब्जा सीड्स को हमेशा पानी में भिगो कर ही खाना चाहिए आप सब्जा सीड्स को 20-40 मिनट के लिए water भी soak करके रख दे उसके बाद आप इसे इस पानी के साथ भी पी सकते हैं सब्जा सीड्स को दिन में 2 बार एक एक चमच पानी के साथ लिए जा सकता है वेट लोस करने के लिए आप empty समच इसे पानी में ले सकते हैं या फिर आप इन सीड्स को शर्बत, निंबू पानी या स्मूधी में भी ले सकते हैं इसके अलावा आप इन सीड्स को मिल्कशेक या डैजर्ट में भी एड़ कर सकते हैं बट अगर इससे आपको कोई allergy फील हो तो आप डॉक्टर से कंसर्व करके ही इसे ले तो गाइस ये थी सब जास इसके बारे में फुल इंफोर्मेशन वीडियो इंफोर्मेटिग लगी तो प्लीज लाइक शियर और सब्सक्राइब तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तिल रंट इत हैल्दी, तिंग हैल्दी और लिव हैल्दी